नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना नियूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ छवी आईए रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और कौसली से भाजपा विधायक लक्षमन सिंग यादव ने बिना नाम लिये हर्याना के पूर्व मंत्री कैप्टन अजय यादव पर जोड़दार निशाना साधा और कहा कि उन्होंने केवल अपने खेतों तक पानी पहुँचाने के लिए अंडर ग्राउंड लाइन डलवाई जबकि हमारी सरकार ने दस गुना पानी बढ़ाने के साथ बिना किसी भेदभाव के हर घर जल हर घर नल पहुचाने की विवस्था की है लक्षमन यादव रिवाडी के भाजपा जला कारलय में 25 जून को गौरफ शाली भारत कारेकर्ण के अंतरगत गुरुग्राम लोगसभाद छेत्र में होने वाली रैली को लेकर पत्रकारों से बाचीत कर रहे थे लक्षमन यादव ने कहा कि 25 जून को होने वाली रहता कार गुरुग्राम में होने वाली गौरफ शाली भारत रैली को लेकर कारेकरताओं में भारी उत्सा है क्योंकि पिछले 9 साल के दौरान प्रधान मंत्री नरिंद्र मोरी के नेत्रत्व में देश का विदेशों में गौरफ बड़ा है इसी के चलते पार्टी को और अधिक मजबूत करने के लिए इस तरह के कारिक्रम चलाय जा रहे हैं इस दौरान विधायक ने जनसंग के संस्थापक शामप्रसाद मुखर जी के बलिदान डिवस पर उन्हें अपने श्रधा सुमन अर्पित किये रिवारी से हमारे समवाद दाता भानू शर्मा के रिपोर्ट अब आपको सब्सक्राइब शाल करता है और आज अमरा तीस महीं से और तीस जूप्टाइब के नरंतर खारिक्रम नो साल का लेखा जिप्राइब लेक्रेट और दोगों तक पार्टी जारी है सब्सक्राइब के निमित आज आपको निमंतर दिया था तक इस नो साल में किंदर सरकार और प्रदेश सरकार ने क्या-क्या उप्लबती है की है और और कोशली विराज समा में भी क्या-क्या का हुए है कि इस निमित की आपके माजन से बहुत सारी चीज़े जिल्टा थे क्या है इस नो साल में जहां पूरे विश्व में भार्ता नाम प्रोशन हुआ है अधनी मोदी नेत्रदों में और हर्याना में आप देखते हों में कभी जो आज जो नहीं विवस्तायों को जर्म दिया है वाक्ति में यहां माजमी के घर बैठे पहुच रहे हैं किसी तरह से आधनी मोदी जी के कुखे रूप से नो साल में बढ़े नो काम जैसे गरीब कल्यान की योजना है जैसे है उस इसी तरह से किसान स्मुक्ति निधी है और चाहिए वो राम मंत्री आवास योजना अने इंसरेंस को दिखी हो जैसे रक्षा-शुरक्षा में जो आधनी मोदी जी के मित्रतों में काम बढ़ा काबल कारी और आज पूरी दुनिया कि दोस्तान का नित्तों को जहां स्विकार कर रही है वहीं इस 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 देशों में जब आदनी मोदी जी जाते हैं तो सभी आज के लिया के मुप्यानेदर को दानने जिए काम मोदी इसना बोज और अमेरिका में भी पहले एटते अंभीजा ली देंगे और आज मोदी जी ज है तो यह बहुत बड़ा परिवर्चन आपको देखने को मिल रहा है लिए जमाना था चालिस टोड में देश का सोना गिरवे रख दिया था और आज हम पूरे विश्व में पात्वे आर्थिक हमारी स्थिति पात्वे नम्बर पे आई है तो आज आर्थिक स्प्रंता जहां है वहीं देश विदेश में भारत का नाम रोश्व करने का काम किया है और एक जो आत्म पर भारत और स्किल्ड में आज हम सुई से बनाके सुई से लेके और आज हम मिसायले हैं हमारे देश में बन रही है मुझे वो समय याद आता है कि जब 15 सेक्टमबर 2013 को आधनी मोदी ज के लिए यहां पर आये थे तब तो प्रदानमंत्री नहीं थे लेकिन उन्हों में एक बात कही थी तक आज हमारी रक्षा सुरक्षा के लिए इस देश में एक कीली भी नहीं बनती है हमें विदेशों पर डिपेंड रहना पड़ता है इसलिए आज इस लो साल पे इतना बड होना ज्यादा आज दी गई हैं चाहिए वो सीमा पर खड़े हुए नोजवान को दिल्ली की तरफ नहीं देखना पड़ता बिल्के उसके जेब में आदेश होते हैं कि जैसे ही जुस्मन का हमला हो वैसे ही उसको ठोकने का अधिकार उन चैनिकों को दिया है और आपने देख सायना के साथ था तो पाकिस्तान के साथ था तो वह मुझे बताने की जरुत नहीं आप सब लोग इससे अच्छे से वली बात ही प्रिंखिते पुरा आज को लेकर आज को लेकर हमारे राष्ट्री अध्यर्श माननी जप्रकास नट्टा जी में मोधी सरकार के सेवा कारियकरम मनाये जिनमें योग दिवर्स लावारती सम्मेलन तो आज भी हम प्रेश कोंफरेंच के बाद स्यामा प्रसाद मुखर्जी बिलाज कलिदान दिवस मना रहे हैं संप्रक से समर्थिन कारियकरम हमारा कल बावल से सुरू हो चुका है हमारा हर बूत का कारियकरस्टा इसके बाद हमारा 25 जून को जो एमर्जेंसी इंद्रा गांजी ने काना साही लगाई थे परेश का गलागोट दिया था सभी अखवार बंद कर दिये गए थे तिन सुर आदमीं तेहत्या कर दी गई थी हजारों बलात का हुए थे उसके डाकुमेंटरी दिखाई जाए जंदल के अध्यक्ते साथ शैक्ड़ों करें करता स्फुनें लगातरी करीकरम हमारे अधि चल रहेगा से पत्चिस तारीक की रेलिया उसकी क्या त्यान में हो पत्चिस तारीक की रेलिय एवाडी और बावल विधान सभा हमारी बुड़गावा लुक्समा में पड़ती है जहां से अजारों के सुंध्या में करता पतोद्य रेलिय में जाएंगा पोसले विधान सभा हमारी जोग तक परिजय में करती है तो पोसले के करता जोग तक रेशी में जाएंगा